हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस के नेक्स्ट क्लास को, जिसमें हम डिस्कशन करने वाले हैं स्ट्रीम ऑर्डरिंग को। स्ट्रीम ऑर्डरिंग का आपने नाम सुना होगा। स्ट्रीम ऑर्डरिंग क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, क्या क्या इसमें आपको पढ़ना है। जैसे आपने Strahler का नाम सुना होगा, Horton का स्ट्रीम ऑर्डरिंग मेथड पढ़ा होगा, इसके अलावा आपने श्रीव का नाम सुना होगा और एक दो और इम्पोर्टेंट स्कॉलर्स हैं जिनके मैं आपको स्ट्रीम ऑर्डरिंग मेथड बताऊंगा। तो ये सीरीज आपके यूनिट नंबर नाइन के यूजीसी नेट ज्योग्राफी सब्जेक्ट के लिए यूनिट नंबर नाइन जो है कंप्लीट सीरीज हम चला रहे हैं। अगर आपने इसका एक भी लेक्चर नहीं देखा है तो उसको मिस मत कीजिएगा, क्योंकि अधूरी विद्या जी का जंजाल होती है, आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए मैं आपसे कहूंगा कि इस यूनिट में आप चैनल पर जाइए, चैनल पर जाने के बाद आपको प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाना है। यूनिट नाइन का एक सीरीज बना हुआ है, उसको कंप्लीट देखिए आप। एक एक टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन आपको सीरीज में देखना चाहिए, क्योंकि फिर मैं वही बात कहूंगा कि आपको आधा अधूरा ज्ञान देखोगे तो यहाँ पे आपको आधा अधूरा ज्ञान मिलेगा, फिर आप सोचोगे यहाँ तो आधा ही है, लेकिन मैंने सीरीज में बताया हुआ है। तो आप पूरा कंप्लीट सीक्वेंस वाइज देखेंगे, बहुत ही आसान तरीके से यूनिट नाइन आपको समझ में आने वाली, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मेरा नाम है अंकित कुमार, ये मेरे द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है। ठीक, इसके अलावा अगर आपने मुझे अनअकैडमी पे फॉलो नहीं किया तो आप फॉलो कर सकते हैं यहाँ पर भी मुझे, अगर आप चाहें तो। और पेपर वन पेपर टू दोनों को, दोनों पेपर का कोर्स लॉन्च हो चुका है अनअकैडमी पर। मैं अनअकैडमी पर भी आपको पढ़ाता हूँ, आपको पता होगा। इसके अलावा ज्योग्राफिकल थॉट का कोर्स भी लॉन्च हो चुका है, इसे आप देख सकते हैं। अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो बता दें आपको कि डेली लाइव क्लासेस, डेली और टेस्ट, क्विज, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज आपके प्लान के दौरान अल्टीमेट एक्सेस मिलेगा आपको, आप इसे ले सकते हैं। प्राइस हाइक होने वाला है, फटाफट से ले लीजिए, दस परसेंट का डिस्काउंट अगर आपको चाहिए किसी भी प्लान में तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं ये बारह महीने का प्लान आपके लिए बेस्ट रहेगा, लेकिन इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। प्राइस में डिस्काउंट चाहते हैं दस परसेंट का तो मेरा रेफरल कोड जरूर से इस्तेमाल करना है। Geography with Ankit referral code इस्तेमाल कीजिए और जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट होती है इससे आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही उसका स्क्रीनशॉट सेंड स्क्रीनशॉट लेके मुझे सेंड जरूर कीजिएगा। ठीक है, आइकॉनिक का भी आप ले सकते हैं, इसमें आपको पर्सनल मेंटरशिप मिलेगी, जिसमें एक जिनके भी आप रेफरल कोड इस्तेमाल करते हैं उन एजुकेटर के साथ आप हमेशा के लिए, मतलब आपके प्लान के दौरान हमेशा के लिए आप जुड़े रहेंगे। तो आपका डेली चार्ट, क्या क्या आपको पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, वो सारा कुछ प्लान आपको तैयार होके मिलेगा। ठीक है, डेली क्लासेस होती हैं, पेपर वन की भी काफ़ी क्लासेस हमने ली हुई हैं, आप देख रहे हैं, और पेपर टू की क्लासेस भी चलती हैं। टाइमिंग हमारा है सुबह साढ़े सात से नौ बजे पहली प्लस क्लास, फिर दस से ग्यारह बजे हम स्पेशल, ये फ्री क्लास होती है, इस फ्री क्लास में आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिर शाम को छः से साढ़े सात बजे हम प्लस क्लास में मिलते हैं। ये दोनों पेड क्लासेस हैं और ये फ्री क्लास है, इसमें ज्वाइन कीजिए। ये मेरे बारे में कुछ बातें हैं जो आप देख सकते हैं यहाँ से, और ये हमारा चैनल है। मैंने आपको बताया था कि प्लेलिस्ट में जाइए, यूनिट नाइन और काफ़ी सारे जो यूनिट आप प्लेलिस्ट देखिए तो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए यहाँ पर अपलोड की गई हैं। और शेयर करने का काम आपका है, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने का काम आपका है, ये जिम्मेदारी मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ।
आपको अपने चैनल को खूब आगे बढ़ाना है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आपके जो भी कमेंट्स होते हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं, कोई भी आपका फीडबैक है, वो ज़रूर से आप कमेंट सेक्शन में लिखा करें, जिससे हम इम्प्रूवमेंट करते रहें। ठीक है, किसी भी प्रकार की कोई समस्या होती है ज़रूर से कमेंट सेक्शन में लिखा करें। ओके, इसके अलावा यहाँ से आपको नोट्स मिलेंगे टेलीग्राम चैनल से, लिंक सारे नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। और यह आपके लिए ग्रुप है, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप फुल हो चुका है इसलिए Telegram Group मैंने बनाया है, तो इसमें काफ़ी स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। कोई भी अगर आपको क्वेरी है पेड ग्रुप से लेकर के, पेड कोर्सेज से लेकर के, इस व्हाट्सएप पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा मैंने जो भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो आपको परचेस करनी हो सकती हैं एंटी ज्योग्राफी सब्जेक्ट में, उन सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। आप वहां से जाइए, वहां से डाउनलोड आप कोई भी बुक परचेस कर सकते हैं अमेज़न से। इस लिंक के थ्रू अगर आप जाएंगे तो आपको आसानी रहेगी। ठीक है, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए मुझे, सारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप कर सकते हैं। तो मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस हम पढ़ रहे थे पिछली क्लास में। लास्ट हमने मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस का बेसिक देखा था कि मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस में पढ़ना क्या क्या होता है। तो आपके सामने ये ग्यारह पॉइंट्स निकल के आए थे। तो आज हम सबसे पहला पॉइंट समझने जा रहे हैं, ऑर्डरिंग ऑफ स्ट्रीम। किसी भी स्ट्रीम को या नदी को ऑर्डर में कैसे अरेंज किया जाता है। आप कहते हैं ना ये इसका ऑर्डर क्या है, असेंडिंग ऑर्डर है, डिसेंडिंग ऑर्डर है, बढ़ते हुए क्रम में, घटते हुए क्रम में, उसको एक नंबर किसको देंगे, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, इस तरीके के स्ट्रीम ऑर्डरिंग का यहाँ पर कॉन्सेप्ट है कि ऑर्डर कैसे करके उसको अरेंज किया जाएगा। तो इसके अलग अलग मेथड्स हैं, स्कॉलर ने इसको अपने अपने हिसाब से बताया है, सभी स्कॉलर अपने अपने हिसाब से बताते हैं, लेकिन किसने क्या बोला है, क्या खास बात है, ये आपको लिए जानने वाली चीज है। ठीक है, तो देखते हैं। तो ये लीनियर एस्पेक्ट के अंदर आता है। अब आप सोचेंगे कि अगर पहली बार देख रहे हैं कि लीनियर एस्पेक्ट क्या है, एरियल एस्पेक्ट क्या है, रिलीफ एस्पेक्ट क्या है, इसीलिए मैंने बोला है अधूरी विद्या जी का जंजाल होती है, जो भी देखना है सीक्वेंस में देखिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस मैं आपको ब्रीफली बता दूं फटाफट से। ये कार्टोग्राफी का सेक्शन है, Unit 9 है। Unit 9 को चार पार्ट में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला होता है कार्टोग्राफी, मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस। कार्टोग्राफी हम पढ़ चुके हैं, मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस हमारा चल रहा है। इसके अलावा होता है Remote Sensing and GIS, फिर होता है हमारे पास स्टेटिस्टिक्स। तो हम मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस पढ़ रहे हैं। मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस में तीन पार्ट होते हैं इसके, इसको पढ़ने के तीन तरीके हैं। एक होते हैं लीनियर एस्पेक्ट, एक होते हैं एरियल एस्पेक्ट, फिर एक होता है रिलीफ एस्पेक्ट। ये तीन एस्पेक्ट हैं जिससे हम जिसकी जिन तरीकों से इस मॉर्फोमेट्री को पढ़ते हैं। अब ये क्या है, लीनियर एस्पेक्ट क्या है, एरियल रिलीफ, ये सब मैं पहले पिछली क्लास में बता चुका हूँ, तो आप उसको जाके देख सकते हैं। अभी हम शुरू कर रहे हैं आज से लीनियर एस्पेक्ट।
लीनियर एस्पेक्ट में भी कई सारी चीजें हमें पढ़नी होती हैं। तो इस लीनियर एस्पेक्ट, इसका नाम क्या है, क्योंकि इसका कैरेक्टरिस्टिक्स लीनियर है। हम केवल लीनियर तरीके से पढ़ रहे हैं, एक लंबाई के रूप में एक नदी को पढ़ने जा रहे हैं, उसकी लंबाई चौड़ाई की बात नहीं होगी, सिर्फ लंबाई, ओरिजिन पॉइंट और एंड पॉइंट, इसका मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस हमें करना होता है। अब मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस में लीनियर एस्पेक्ट के अंदर कौन कौन से तरीके आते हैं, तो इसमें सबसे पहला है ऑर्डरिंग ऑफ स्ट्रीम, ठीक है, stream order, stream number, bifurcation ratio, stream length, length ratio, length of overland flow, sinuosity index, ये सारे जो मेथड्स हैं ये लीनियर एस्पेक्ट के अंदर आते हैं। इन सभी को एक ही वीडियो में कवर करना वो पॉसिबल नहीं है, इसलिए आज हम सीखेंगे स्ट्रीम ऑर्डर, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि हर एक बराबर इंपॉर्टेंट है, जिसको जितना इंपॉर्टेंस है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं उतना चलूंगा, आप डोंट वरी। इस पूरे लेक्चर सीरीज को देखने के बाद जो डेली लेक्चर सीरीज आ रही है, यूनिट नंबर नाइन में आपको इसके बाहर कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ये मैं गारंटी मेरी है। आप आराम से इसके सारे क्वेश्चन को बना पाएंगे, ये मैं गारंटी देता हूँ। अब इसको, लेकिन इसको सीरीज में देखना है आपको, सीक्वेंस में कोई भी मिस नहीं करना है और शेयर करना है। तो स्ट्रीम ऑर्डर हम आज कवर करेंगे बहुत ही इत्मीनान से, आराम से। तो ये सारे हिंदी इंग्लिश सब लिखा हुआ है। स्ट्रीम ऑर्डर का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है इसको हायरार्की पोजीशन में, यानी कि मान लीजिए एक बड़ी नदी होगी, ये एक मेन ट्रिब्यूटरी है, इसकी छोटे छोटे ट्रिब्यूटरीज होंगी, इन ये मास्टर स्ट्रीम कहेंगे हम इसको, और ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। क्या इन ट्रिब्यूटरीज की भी ट्रिब्यूटरीज हो सकती हैं और उनकी ट्रिब्यूटरी की भी ट्रिब्यूटरीज हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। तो इनको हम हायरार्की में यानी कि पदानुक्रम में कैसे करके अरेंज करेंगे। जैसे हमने अर्बन हायरार्की पढ़ा है, सबसे एक बड़ा जो लेवल होगा, सबसे छोटे लेवल से सबसे बड़े लेवल तक, सबसे छोटे से सबसे बड़े लेवल तक भी हमने उसके साइज के अकॉर्डिंग उनको हायरार्की में ऑर्डर किया हुआ है। तो ये हायरार्की शब्द आपके लिए नया नहीं है, अगर आप इस छोटे छोटे शब्दों को समझ लेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो जैसे हमने अर्बन हायरार्की पढ़ा है, सबसे छोटा होता है एक कस्बा, हो, एक छोटा सा गांव है, हेमलेट है, विलेज होता है, फिर उसके बाद जाएंगे कस्बा होता है, टाउन यानी कि टाउन उसको बोलेंगे, सिटी है, मेट्रो सिटी है, मेगालोपोलिस है। इस तरीके से हमारे पास हायरार्की इंक्रीज होती है। तो ऐसे ही स्ट्रीम में कौन सी स्ट्रीम मेन रिवर है, कौन सी उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, इसके लिए हम उनको नंबर के अकॉर्डिंग असाइन, इनको नंबर असाइन कर देते हैं। नंबर एक का मतलब है कि सबसे छोटी है, जैसे जैसे नंबर बढ़ता जा रहा है तो उसका मतलब हायरार्की में उसका पोजीशन बढ़ता जा रहा है। तो hierarchical position of a stream within a drainage basin, drainage basin भी मैंने आपको डिटेल में बताया है, है ना। A river basin consist of its, इसमें कई सारी ब्रांचेस होती हैं, सेगमेंट्स भी हम इसको कह सकते हैं, और इसकी अलग अलग पोजीशन होती है एक ड्रेनेज बेसिन में, उस पूरे एरिया में। तो इसका मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स पता लगाने के लिए ही हमारे पास ये लीनियर लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स, एक बात याद रखना है आपको, किस प्रकार का कैरेक्टरिस्टिक्स, लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स पता लगाने के लिए सबसे पहला मेथड है स्ट्रीम ऑर्डरिंग, ठीक है। तो stream ordering, stream order is defined as a measure of the position of stream in hierarchy of tributaries. यानी कि स्ट्रीम ऑर्डर वो एक मेथड है जिसकी मदद से हम इस पूरे ड्रेनेज बेसिन की जितनी भी रिवर्स हैं उन सभी रिवर्स में किसी एक पर्टिकुलर रिवर की क्या पोजीशन है इसको पता लगा सकते हैं मॉर्फोमेट्रिकल तरीके से, ठीक है, स्टैटिस्टिकल तरीकों से। तो ये कहलाता है स्ट्रीम ऑर्डरिंग, ठीक है। अब यहाँ पर जो सबसे पहला तरीका है ये इट वाज Gravelius, ये Gravelius का मेथड है। Gravelius थे जिन्होंने सबसे पहला अटेम्प्ट किया है इस संदर्भ में to determine the order of stream. सबसे पहली बार जो प्रयास किया गया है इस संदर्भ में 1914 में, 1914 में, वो Gravelius के द्वारा किया गया है। अब Gravelius का क्या मेथड है, Horton का क्या मेथड है, Strahler का क्या मेथड है, वो सब हम एक एक करके देखने वाले हैं। ये इसी तरीके से इसका हिंदी भी लिखा हुआ है, इसको भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला मेथड आता है Gravelius scheme of stream ordering. यहाँ पर मैंने न केवल इनका डिटेल लिखा हुआ है बल्कि हम यहाँ से इसको इस चार्ट की मदद से भी देखने वाले हैं और आपको इस चार्ट को देखने के बाद इस वीडियो को देखने तो ये आराम से समझ में आएगा। तो सबसे पहले देखिए Gravelius. Gravelius <clears throat> ने क्या काम किया है, ये पूरा एक ड्रेनेज बेसिन है। अब ड्रेनेज बेसिन क्या है वो आपको समझ में आ रहा होगा। अज्यूम कीजिए ये पूरा एक ड्रेनेज बेसिन है, ठीक। पहले मैं आपको इससे समझाऊंगा, बाद में उससे। इस ड्रेनेज बेसिन में उन्होंने सबसे पहले क्या काम किया है, जो एक सबसे लंबी स्ट्रीम है, देखिए इसका शुरुआत से लेकर कहां से इसका ओरिजिन हो रहा है, कहां पर इसका एंड हो चुका है, पूरा जितना है ये इसकी एक लंबाई पता कर ली है। तो इसको नंबर दिया है एक। क्या नंबर दिया है? एक, जो सबसे लंबी है शुरू से लेकर एंड तक, इसको नंबर दे दिया एक। इस एक में जो भी रिवर आके मिलेगी, सबसे पहली बार जो रिवर आके मिलेगी उसको नंबर दिया जाएगा दो। देखिए सबसे पहले सबसे लंबी जो रिवर है उसका शुरू और एंड पता लगाया, फिर इस एक में जो नदी आके मिलेगी उसको बोलेंगे दो। देखिए इसको बोला जाएगा दो, जो इस एक में आकर मिल रही है, डायरेक्टली यहां से आकर मिल रही है, ठीक है। अब इस दो में जो मिलेगी उसको बोलेंगे तीन, ठीक है। जो दो में मिल गई वो तीन, और जो तीन में मिल जाएगी वो चार। यानी कि मेन रिवर, मेन रिवर की tributary second order, main river के ट्रिब्यूटरी की ट्रिब्यूटरी थर्ड ऑर्डर, और इसकी भी ट्रिब्यूटरी फोर्थ ऑर्डर में इसको डिवाइड किया है। ये मेथड है किसका, Gravelius का। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, सबसे पहले इन्होंने आइडेंटिफाई किया है, सबसे पहले ही first identify the trunk stream by tracing it from its outlet to its source. कहां से इसका आउटलेट है, कहां से ओरिजिन होता है, कहां पर इसका सोर्स है, पूरा इसका एक ट्रंक स्ट्रीम मतलब सबसे बड़ी स्ट्रीम, ठीक है, on the basis of greatest width, discharge, headward branching and junction angles. किसके आधार पर इसको इन्होंने ये क्लासिफाई किया है कि सबसे इसको ट्रेस किया है कि सबसे चौड़ी है, इसमें सबसे ज्यादा पानी डिस्चार्ज होता है, इसकी जो हेडवर्ड ब्रांचिंग है वो सबसे ज्यादा है, जंक्शन एंगल्स इसमें सबसे ज्यादा है। इन सभी के आधार पर सबसे लंबी नदी है, इन सब के आधार पर इसको पोजीशन नंबर दिया है एक।
और इसको कहा गया है कि फर्स्ट ऑर्डर स्ट्रीम है। आप देख रहे हैं ये वाला, ये फर्स्ट ऑर्डर स्ट्रीम इसको कहा है। कहाँ से स्टार्ट किया, इसके आउटलेट से इसके सोर्स तक कंप्लीट इसको देखा, ये नंबर एक है। अब इसमें देखिए जो भी नदियां आकर के मिलती है, नंबर एक में जो नदी आके मिलेगी वो होगी नंबर दो, उसको नंबर दिया जाएगा ऑर्डर टू। और उस ऑर्डर में जो नदी आके मिलती है उसको ऑर्डर दिया जाता है तीन, और तीन में जो मिलेगी वो उसका नंबर दिया जाएगा चार। ये Gravelius का स्कीम है। अब अगर आपको एग्जाम में ये डायग्राम बना के पूछ ले कि ये वाला स्कीम किसका है, तो आप देख के ही पता लगा देंगे कि आजकल एग्जाम में ऐसा हो रहा है, आपको डायग्राम देके पता लगाना पड़ रहा है कि डायग्राम कौन सा है क्या है। देखिए नंबर एक यहाँ से शुरू हो रही है, यहाँ तक खत्म हो रही है, पूरा एक ही है, एक ही ब्रांच है ना, तो इसको नंबर एक दिया है। एक में जो आकर मिल रही है उसको दो नंबर दिया है, दो में जो आके मिल रही है उसको तीन नंबर दिया है, तीन में जो आके मिल रही है उसको चार नंबर दिया है। तो ये Gravelius का मेथड है, ठीक है, इसका नाम याद रखना Gravelius. This scheme of stream ordering by Gravelius was not appreciated as ordering was based on subjective decision of investigator at each bifurcation and hierarchical order were not symmetrical related to magnitude of a stream segment. यहाँ पर कहा जा रहा है, इसके बारे में हिंदी भी देखिए लिखी हुई है, Gravelius की जो स्ट्रीम ऑर्डरिंग की जो योजना है इसको सराहना नहीं की गई है, क्योंकि ऑर्डरिंग प्रत्येक विभाजन पर अन्वेषण के व्यक्तिपरक निर्णय पर आधारित होती है। यानी कि जो यहाँ पर सेगमेंटेशन किया गया, यहाँ पर हालांकि सेगमेंटेशन इस शब्द इस्तेमाल नहीं होगा, वो जो निर्णय करता है यानी कि किसको एक नंबर देना है, दो नंबर देना है, जैसे यहाँ पर देखिए दो में दो नंबर मिल रहा है, इसको दो ही दे दिया गया है। ये निर्णयकर्ता के खुद के जो उसका व्यक्तिगत निर्णय उस पर आधारित होती है। और जो पदानुक्रम यानी कि हायरार्की है किसी दिए गए सेगमेंट या लिंक के परिमाण से सम्मिलित रूप से संबंधित नहीं है। यानी कि परिमाण क्या है उसका, परिमाण का मतलब है उसका रैंक क्या है, ये बड़ी है स्ट्रीम छोटी है स्ट्रीम, इस बात से डिसाइड नहीं होता है। ये किसके आधार पर डिसाइड हो रहा है, जो ऑब्जर्वर है उसके आधार पर डिसाइड हो रहा है। इसीलिए ये उत-, इसको उतनी ज्यादा सराहना या फिर इसको उतना ज्यादा एक्सेप्टेंस नहीं मिली है स्कॉलर्स के बीच में, ठीक है। ये Gravelius है। Gravelius के बाद आते हैं Horton. आर ई Horton ये अमेरिकन इंजीनियर थे, इन्होंने अपना स्कीम प्रेजेंट किया था 1945 में। और Horton क्या कहते हैं, देखिए Horton का जो मेथड है वो पीछे ही है Gravelius वाले में, ये लिखा हुआ है Horton. Horton बताते हैं सबसे पहले जो एक नंबर की स्ट्रीम होगी, एक नंबर की स्ट्रीम कौन सी होती है, जिसकी कोई भी ट्रिब्यूटरी नहीं है, सबसे छोटी नदी, ऐसी नदी जिसकी कोई भी ट्रिब्यूटरी नहीं है, वो आ, दो, उसको कहा जाता है नंबर एक, ऑर्डर नंबर वन, उसको ऑर्डर बोलेंगे, एक ऑर्डर नंबर की है वो, ठीक है, फर्स्ट नंबर है उसका। और जब ऐसी दो स्ट्रीम मिलती हैं जिनकी कोई ट्रिब्यूटरी नहीं है, तो एक नंबर ये है, एक नंबर ये है, इन दोनों की कोई भी ट्रिब्यूटरी नहीं है। जिस पॉइंट पर ये मिल गई वहां से जो नदी बनेगी वो सेकंड ऑर्डर की होगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये फर्स्ट ऑर्डर है, इसी में एक और फर्स्ट ऑर्डर आके मिल रही है, फाइनली वो बन गई सेकंड ऑर्डर। देखिए आप ये भी फर्स्ट ऑर्डर है, ये भी फर्स्ट ऑर्डर है, दोनों के दोनों एक है ना, इनकी कोई भी ट्रिब्यूटरी नहीं है, ये भी इनकी भी कोई ट्रिब्यूटरी नहीं, तो ये भी हो गई दो और ये भी हो गई यहाँ से ये वाला पॉइंट दो, और दो और दो मिलके बनेगा तीन, फिर ऐसे तीन और तीन मिलके बनेगा चार, ठीक है। लेकिन एक बात ये ध्यान रखनी है, जब दो सेम ऑर्डर के रिवर्स मिलती हैं तभी नेक्स्ट हायर ऑर्डर इंक्रीज होता है, अदरवाइज नहीं होगा। जैसे यहाँ पर देखिए आप, ये सेकंड ऑर्डर स्ट्रीम है, इसमें फर्स्ट ऑर्डर स्ट्रीम आके मिल रही है, तो क्या ये तीन हो गया? नहीं, ये रहेगा दो ही, ठीक है। जो हायर ऑर्डर है वही रहेगा, ये इंक्रीज नहीं होगा जब तक ये ऑर्डर इंक्रीज नहीं होगा, जब तक कि दो सेम ऑर्डर की नदियां आकर के या दो सेम ऑर्डर की स्ट्रीम आकर ना मिले। जब सेम ऑर्डर के रिवर्स आके मिलेंगी तभी ये इंक्रीज होगा, अदरवाइज इंक्रीज नहीं होगा। ये बात इसमें ध्यान देनी है, ठीक है। तो इसमें क्या कहा जा रहा है स्ट्रीम ये Horton में यही चीज आपको बताई जा रही है कि जो स्कीम है ये 1945 में दिया था, जो कि अपोजिट है Gravelius के स्कीम के। Gravelius क्या करते हैं, Gravelius सबसे पहले सबसे मेन रिवर को ये इसका आउटलेट से सोर्स तक पता लगाते हैं, फिर इसमें जो मिल रही है वो सेकंड, फिर थर्ड, उसमें जो मिलेगी थर्ड, फिर थर्ड में भी जो मिलेगी वो फोर्थ। लेकिन ये ऐसा नहीं कहते हैं, ठीक है। अकॉर्डिंग टू Horton ये बोलते हैं कि एक ऐसी स्ट्रीम जो कि टिप ट्रिब्यूटरी है, जिसकी टिप ट्रिब्यूटरी का मतलब है जिसकी कोई भी बाकी फीडर्स नहीं, फीडर मतलब उसकी कोई भी फीडर या छोटी नदी उसकी नहीं, वो खुद ही अपने आप में फीडर है, अपने आप को खुद ही पानी प्रोवाइड कराती है, एक ही रिवर है वो, इंडिपेंडेंट रिवर है, ठीक है, in terms of water supply. तो उसको कहा जाएगा फर्स्ट ऑर्डर स्ट्रीम। क्या कहा जाएगा उसको? फर्स्ट ऑर्डर स्ट्रीम उसको डेजिग्नेटेड किया जाएगा। Such such finger tip stream designated as first order stream. और जब दो फर्स्ट ऑर्डर स्ट्रीम मिल जाती हैं तो वो नेक्स्ट हायर ऑर्डर का निर्माण करती हैं, सेकंड ऑर्डर स्ट्रीम का निर्माण वो करती हैं। और जब दो सेकंड ऑर्डर की स्ट्रीम मिल जाएंगी तो वो थर्ड ऑर्डर स्ट्रीम का निर्माण करते हैं। इसी तरीके से प्रोसेस आगे बढ़ता रहता है। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली जो मैंने आपको पीछे भी बताई थी, मैंने सब लिखा हुआ है यहाँ पर, जो मैंने बताया ना वो लिखा हुआ है, आपको भटकने की जरूरत नहीं है कि अब ये कहाँ मिलेगा। जब दो स्ट्रीम जब वो सेम ऑर्डर की होंगी तभी जाके नेक्स्ट हायर ऑर्डर का निर्माण होगा, अदरवाइज नहीं होगा। मान लीजिए कि एक लो ऑर्डर स्ट्रीम है, एक हाई ऑर्डर स्ट्रीम है, तो ये स्ट्रीम ऑर्डर जो है वो इंक्रीज नहीं होगा बल्कि वो सेम रहेगा। लेकिन वो कहा जाएगा कि वो जो हायर ऑर्डर है उसी को मान रखा जाएगा। जैसे यहाँ पे तीन है, जैसे यहाँ पे दो है, दो में एक मिल रहा है तो ऐसा नहीं कि एक हो जाएगा, फाइनली वो दो ही रहेगा। तो हायर ऑर्डर की तरफ ही हम देखेंगे। तो ये Horton की स्कीम है, ठीक है। आई होप आपको Horton की स्कीम भी समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं Strahler. Strahler का थोड़ा सा इसमें ये Horton को ही रिफाइन करते हैं थोड़ा सा, और Horton की स्ट्रीम में ही, स्ट्रीम पे जो मेथड है उसी में थोड़ा सा अपना आ, ये इसका संशोधन करते हैं, इसको रिवाइज करते हैं और अपना ये देते हैं। जहां पर देखिए Horton ने ये बात करी है कि दो फर्स्ट ऑर्डर स्ट्रीम आके मिलती हैं तो वो नेक्स्ट हायर ऑर्डर का निर्माण करती हैं, लेकिन वो इस बात को नहीं बता रहे हैं कि कौन सी स्ट्रीम, इन दोनों में से कौन सी वो स्ट्रीम होगी जिसको नेक्स्ट हायर ऑर्डर नाम दिया जाएगा। क्या ये लेफ्ट वाली होगी, क्या ये राइट वाली होगी, कौन सी होगी जिसको नेक्स्ट हायर ऑर्डर का नाम हम देंगे, तो ये तो पता नहीं है ना। तो इसीलिए इन्होंने क्या किया, इसको सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया है। यहाँ से लेकर हर एक सेगमेंट में, ये एक सेगमेंट है, ये दूसरा सेगमेंट है, यहाँ तक ये तीसरा सेगमेंट है, फिर इससे आगे चौथा सेगमेंट है। तो इन्होंने नदियों को सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया, इसीलिए इनके जो स्ट्रीम ऑर्डर का जो मेथड है इसको सेगमेंट मेथड कहते हैं। देखिए जिनका कोई भी यहाँ पर ट्रिब्यूटरी नहीं है उसको सेगमेंट वन दिया है, और जब दो वन सेगमेंट वाली नदियां मिलती हैं तो वो सेकंड ऑर्डर का निर्माण करती हैं। ठीक है, यहाँ से लेकर और फिर यहाँ तक जब तक ये थर्ड ऑर्डर ना बन जाए तब तक ये सेकंड ऑर्डर सेगमेंट ही रहेगा। दो फर्स्ट ऑर्डर स्ट्रीम मिल गई, इनका अपना अलग सेगमेंट है, यहाँ तक ये यहाँ तक कैलकुलेट होंगी कि ये सेम है। इससे आगे ये बन गई है दो, दो और दो जहां से मिल जाएंगी, ये इतना सेगमेंट दो का है। सेगमेंट मतलब इतना भाग जो है वो दो का है, और जब दो और दो मिल जाएंगी तो वो बन जाएगी तीन में। ठीक है, ये तीन कब तक रहेगी, जब तक इसमें तीन थर्ड ऑर्डर की स्ट्रीम ना मिल जाए, लेकिन वो सेगमेंट वाइज ही। ठीक है, ऐसा नहीं कि यहाँ से लेके यहाँ तक एक ही है। आपको जैसे कि यहाँ पर पता नहीं चल रहा होगा कि कौन सी रिवर आगे बढ़ रही है। ठीक है, वो संशोधन इसमें किया गया है कि इस परिस्थिति से हमें निजात मिले, कि ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्यूशन हो सके। ये भी एक है, ये भी एक है। अब ये फाइनली आगे बढ़ रही है, ये कौन सी वाली एक है, क्या ये इस वाली स्ट्रीम को आगे बढ़ाया गया या फिर इसको स्ट्रीम को आगे बढ़ाया है, इनमें से किस स्ट्रीम को आगे बढ़ाया है और इन दोनों में से किस स्ट्रीम को आगे बढ़ाया है, ये कोई पता नहीं चल पा रहा है। तो उसी संशोधन के लिए यहाँ पर सेगमेंटेशन किया गया है। ये दोनों के दोनों यहीं तक इनका रास्ता है, इसके आगे बस दूसरी स्टार्ट हो रही है, तो ये सेगमेंट में डिवाइड कर देते हैं। तो ये मॉडिफाइड वर्जन है Horton की स्कीम का, ए एन Strahler के द्वारा जो कि दिया गया है, रिक्लासिफिकेशन उन्होंने किया है। वो ऐसी स्ट्रीम को जिसका कोई भी आ, कोई भी उसका ट्रिब्यूटरी नहीं है उसको डेजिग्नेट करते हैं सेगमेंट में। ठीक है, तो ये उसको ऑर्डर ना बोल करके सेगमेंट बोलते हैं। ये first segment of first order है, और जहां पर ये दो फर्स्ट ऑर्डर के सेगमेंट मिल जाते हैं वो सेकंड ऑर्डर का निर्माण करते हैं, और जहां पर सेकंड ऑर्डर के दो मिल जाते हैं तो वो थर्ड सेगमेंट का निर्माण करते हैं। सेगमेंट शब्द याद रखिएगा, इसीलिए इनकी स्कीम को सेगमेंट स्ट्रीम सेगमेंट मेथड भी कहते हैं, क्योंकि इन्होंने हर एक स्ट्रीम को सेगमेंट्स में डिवाइड कर रखे रखा हुआ है। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है।
इसके अलावा यहाँ पर these stream have may additional stream segments lower order than their older order, these do not affect the classification. अब जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर थर्ड ऑर्डर में ये फर्स्ट ऑर्डर भी मिल रहा है ना, तो क्या ये फोर्थ हो गया? नहीं, जैसा स्टॉलर ने सॉरी Horton ने कहा है वैसे ही इनका ऑर्डर इंक्रीज नहीं होगा जब तक कि दो सेम ऑर्डर ना मिल जाए, तब तक ये आगे नहीं बढ़ेगा। बस इन्होंने सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया है, जब दो सेम सेगमेंट्स वाली नदियां मिलेंगी तभी जाकर के ये स्ट्रीम सेगमेंट हायर ऑर्डर में कन्वर्ट होगी, अदरवाइज ये इंक्रीज नहीं होगा। ठीक है, तो ये चीज इसमें है। इसके बाद फाइनली हमारे सामने ये स्टॉलर के बारे में हिंदी में लिखा हुआ है, इसको आप देख सकते हैं। फाइनली आते हैं श्रीव। श्रीव का स्ट्रीम लिंक मैग्नीट्यूड मेथड। ठीक, अभी देखिए Horton ने ऑर्डर की बात करी, Horton के बाद स्टॉलर आते हैं, स्टॉलर ने किसकी बात करी, आपने भी पीछे देखा है, स्टॉलर ने सेगमेंट की बात करी। सेगमेंट के बाद इसमें और थोड़ा संशोधन होता है तो श्रीव आते हैं, श्रीव का मैग्नीट्यूड मेथड है। मैग्नीट्यूड का मतलब होता है उसका नंबर, आकार छोटा है या बड़ा है, कितना आकार है, तो मैग्नीट्यूड से मतलब होता है आकार। ठीक है, तो आकार बड़ा है या छोटा है इसके आधार पर उस पूरे सेगमेंट में, यहाँ पर देखिए आप, ये स्टॉलर है, तो स्टॉलर तो मैं बता चुका हूँ आपको, ये श्रीव है। श्रीव में क्या कह रहे हैं, श्रीव एक और एक मिले तो दो बन गई, एक और एक दो मिले तो दो बन गई, दो और दो मिलेगी तो तीन नहीं, यहाँ पर दो और दो मिलेगा तो तीन बनेगा, दो और दो मिल जाएगी चार बन जाएगा, लेकिन चार में एक जुड़ जाए, देखिए चार है ना, चार में एक जुड़ गई, यहाँ पर इंक्रीज नहीं होता क्योंकि दो सेम ऑर्डर नहीं है। लेकिन श्रीव बताते हैं कि चार में पांच मिल जाए, क्योंकि इसका भी अपना मैग्नीट्यूड है, इसका भी कोई ना कोई आकार है, इसीलिए चार में एक जुड़ जाए तो पांच बन जाएगा, पांच में एक जुड़ जाए तो छह बन जाएगा, पांच में चार जुड़ जाए तो नौ बन जाएगा। ये हर एक उस चीज को कंसिडर करते हैं, छोटी से छोटी ट्रिब्यूटरी को भी कंसीडर बोलते करते हैं क्योंकि उसका मैग्नीट्यूड है। मैग्नीट्यूड का मतलब क्या है, आकार, क्योंकि पीछे जो भी जो भी मेथड दिए गए हैं उन मेथड्स में इनके आकार को कंसिडर नहीं किया जाता है जब तक कि दो सेम सेगमेंट की स्ट्रीम या फिर दो सेम ऑर्डर की स्ट्रीम ना मिल जाए तब तक कि नेक्स्ट हायर ऑर्डर का निर्माण नहीं होता है। तो इसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए इन्होंने श्रीव ने मैग्नीट्यूड शब्द का इस्तेमाल किया है, और मैग्नीट्यूड मतलब आकार से, क्योंकि उसका कोई ना कोई आकार तो है ही, तो सबसे ये ऑर्डर के अलावा ये मैग्नीट्यूड शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो दो सेगमेंट वाली या फिर दो सेम मैग्नीट्यूड वाली रिवर्स बनती हैं तो वो नेक्स्ट हायर ऑर्डर का निर्माण करती हैं, लेकिन एक चार वाली मिल गई, एक पांच वाली मिल गई, तो ये मिला के बन जाएंगी नाइन्थ मैग्नीट्यूड की स्ट्रीम। ठीक है, जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे दिया जा रहा है, अगर दो सेगमेंट की मैग्नीट्यूड When two segment of magnitude meet, two meet the magnitude increase, magnitude increase हुआ था कैसे, टू प्लस टू फोर हो जाएगा, फोर में प्लस वन होगा तो फाइव मैग्नीट्यूड का बन जाएगा। लेकिन जो पिछले जितने भी स्कॉलर हैं उन्होंने इस तरीके का क्लासिफिकेशन नहीं दिया हुआ है। वो बोलते हैं कि जब तक दो सेम ऑर्डर के रिवर्स नहीं मिलेंगे तब तक नेक्स्ट हायर ऑर्डर का निर्माण नहीं होगा। लेकिन श्रीव यहाँ पर 1967 में इसको खंडित करते हैं और बताते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, जब दो सेम ऑर्डर के नहीं मिल रही है लेकिन हमें उसके मैग्नीट्यूड को कंसिडर करना है, तो सेम दो मिल गए तो दो बन गई, सेम दो मिल गए तो ये एक और एक दो, दो और दो मिल गई तो चार, चार में एक जुड़ गया पांच, ऐसे करके इंक्रीज करते हैं अपने स्ट्रीम ऑर्डर को। तो इसी अनुसार इन्होंने नदियों को नंबर दिया हुआ है, नंबर असाइन किया हुआ है, हायरार्किकल पोजीशन में रखा हुआ है। तो ये जितने भी मेथड हैं ये सब के सब नदियों को, पूरे ड्रेनेज बेसिन को, ड्रेनेज बेसिन में जो मेन रिवर है, मेन रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, उनको नंबर असाइन करने के लिए ही ये और जो मेथड्स हैं वो दिए गए हैं। तो हमने चार मेथड देखे हैं। सबसे पहला हमने देखा Gravelius का, फिर Horton का, Strahler का और फिर उसके बाद श्रीव का। आई होप कि आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और क्या समझ में आया है, पहले ये समझ में नहीं आया था, क्या था, कैसा है, सब कुछ मैं कमेंट में लिख के बताया करें ज़रूर से। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वो भी कमेंट में लिख के मुझे बताया करें। अब मिलते हैं अब हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।